हे गाईस और वेलकम बैक टो माई चनल दोस्तों आज मैं आपके लिए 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 आएक न्यूव वीडियो एडिटिंग टुटरिल और यदि मैं इसको आपको जूम करके बता हूँ तो आप जूम करके भी इसको देख सकते हो इसके अंदर आपको कोई भी मिस्टेक नहीं दिखेगी तो किस तरीके से आप अपने कपड़े का जो कलर है वो चेंज कर सकते हो एकदम प्रफेशनल तरीके से आज मैं आपको पूर आप ड़ी ग्राम से डाउनलोड कर सकते हो मेरे टेलिग्राम चैनल है वाइरल इंडिया7 तो आप सर्च कर ले ना या फिर आपको डिस्क्रिप्चन में लिंक मिल जाएगा तो आप डाउनलोड करके इंच्टोल कर लेना उसके बाद यहां पर अगर आप VPN करना चाते हो तो क कर सकते हो पर यह वाली एडिटिंग में आपको VPN की जुरूत नहीं पड़ेगी यहाँ पर आप नॉर्मल इसको कर सकते हो ठीक है तो यहाँ पर मैं केपका टेप को ओपन कर लेता हूं ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पर मैं न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करूआ और यहा बाद का ध्यान देना आप डार कलर के कपड़े पहले लेना जैसे आप ब्लू हो गया रेट हो गया जो भी आप डार कलर कपड़े होते हैं वह पहले लेना जिससे आपके कलर जो है वह अच्छी तरह एकदम पर्फेक्ट तरीके से सेट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर मै इसके अंदर हम color को change करेंगे ठीक है तो यहां पर हम क्या करेंगे वीडियो पर हम click करेंगे click करने के बाद यहां पर आपको इधर की तरह स्क्रोल करना हो यहां पर आपको एक option दिखेगा पर आपको intensity पर click करना है, click करने के बाद आपको करना है इसको थोड़ा सा increase करना है, increase आपको इतना करना है कि आपके जो color है, जो आपके कपड़े का color है, वो पूरा black हो जाना चाहिए, कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, कपड़े का जो color है, वो मैंने black कर लिए है, okay, उसके बाद यहाँ पर मैं करूआ क्या, right पर मैं click कर दूआ, click करने के बाद आपको आपको बेग जाना है, और बेग जाने के बाद यहाँ पर आपको इधर की तरफ स्क्रोल करना है, और यहाँ पर आपको एक option दिखेगा, canvas का, तो आपको canvas वाले option पर click करना है, और यहाँ पर आपको color पर click करके आपको एक color को pick कर लेना है तो यहाँ पर आपको काफी सारे color मिल जाते हैं जिनको आप लगा सकते हो तो यहाँ पर जैसे मैं example के लिए rate color select कर लेता हूँ तो यही रहने देते हैं उसके बाद यहाँ पर हम right पर click कर देंगे click करने के बाद यहाँ पर आपको एकरना है आपको bake चले जाना है अब यहाँ पर आपको एकरना है आपको वापस video पर click करना है और इधर की तरह स्क्रोल करके आपको वापस chroma की वाले option पर चले जाना है उसके बाद यहाँ पर जो main काम है वो आपको करना है आप shadow पर आपको click कर दिना है तो जैसे आप shadow पर click करोगे उसके बाद यहाँ पर यह जो आपको दिख रहा है इसकी duration को थोड़ी से आप increase करना है यहाँ पर जितना आप तो यहाँ पर देखो मैं increase कर रहा हूँ तो जो कपड़ या color है एकदम perfect तरीके से set होता जा रहा है तो यहाँ पर मैं इसको 45 या फिर अगर आप चाहो तो इसको 50 भी कर सकते हो आप आपके according देख लेना यहाँ पर मैं इसके according देख रहा हूँ यह video के according तो यहाँ पर मैं 48 या फिर 50 के around रख लेता हूँ ठीक है तो यह एकदम सही भी लग रहा है तो मैंने 50 के around इसको कर लिया है और right पर मैं click कर देता हूँ अब यहाँ पर आप देखना कुछ इस तरीके से कपड़े का जो color है वो change हो चुका है वो भी एकदम perfect तरीक है color change करना है कपड़े का उतनी बार आप split कर देना उसके बाद आपको करना है आपको इस वाले पर click करना है और यहाँ पर आपको वापस वही काम करना है यहाँ पर आप canvas पर आजाना और canvas पाने के बाद color pick कर लेना जो भी आपको सही लगता है तो यहां पर जैसे मैं यह वाला color pick कर लेता हूं या फिर मैं blue कर लेता हूं यह भी साही लग रहा है तो यह साही लग रहा है उसके बाद यहां पर वापस उस पर जाऊँ आँँँआ video पर click करके chroma key पर जाऊँँआ chroma key पर जाने के बाद यहाँ पर आपको shadow पर click करके इसकी shadow को आपको आपको according set कर लेना है ठीक है तो इस तरीके से आप क्या करना अलग-अलग color change कर लेना next वाली वीडियो पर जाना वापस आप क्या करना canvas पर जाना और color दूसरा pick कर लेना जो भी आपको सही लगता है ठीक है तो यहाँ पर चलो यह जो काम है यह मैं काम जल्दी से कर लेता हूँ अलग-अलग color select कर लेता हूँ उसके बाद मैं last में आपको result बताता हूँ जो result निकलेगा ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अलग-अलग color change कर दिये सब में apply कर दिया है यहाँ पर जो chroma की था उसके बाद अगर आप चाहो तो यहाँ पर effect भी दे सकते हो या फी transition दे सकते हो यहाँ पर आपको यह जो minus वाला option दिख रहा है यह dandy type में इस पर आप click कर देना click करने के बाद आपका जो VPN है को connect होना चाहिए यहाँ पर मैंने VPN को connect कर रहा है जिससे आप effect को apply कर सकते हो ओके तो यहाँ पर आप जो भी आपको transition पसंद आता है वह वाला transition आप लगा सकते हो इसकी duration आपके according आप रख सकते हो और यहाँ पर apply to all कर देना और इसके बाद आपके यह जो effect है वो apply हो जाएगा यहाँ पर मैं sound को mute कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं इसको चलाता हूँ तो आप देखना कुछ इस तरीके सा आएगा ओके तो यहाँ पर आपकी जो video वो पूरी complete हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर आपको जो last time watermark आएगा इसको आप delete कर देना और उसके बाद अगर आप song को add करना चाहते हो तो इसके अंदर song ही सरी या फिर आप add audio पर click करना और आपको किसी video का sound निकलना है तो आप extract पर click करना click करने के बाद यहाँ पर आप वो video को select करने न जिसका भी आपको sound निकालना है और यहाँ पर आप import sound पर click कर देना तो यहाँ पर वो जो sound है वो आजाएगा और आप उपर वाली video को mute कर देना उसके बाद आपका करना उपर click करना और 1080 और 60 frame पर rate पर इस video को आप export कर देना तो काफी simple तरीका है यह video को बनाना तो I hope आपको यह video पसंद आएगी वीडियो पसंद आए तो यह लाइक कर देना और यह दी चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर लेना तो चलो मिलते हैं आप नेस्ट वीडियो में